नबश्कार में हूं गनीमा स्वागत है आपका दस्तक लाइब में आये बढ़ते हैं इंदोर की खबरों के ओर इंदोर में कोरोना आउट आउप कंट्रोल हो गया है कलेक्टर मनी सिंग ने खुद माना है कि जिस तरह से केस की स्पीड बढ़ रही है वो खतरनाप है दोगुनी तीगुनी स्पीड से कैस्स बढ़ रहे हैं ऐसे सिती में आने वाले समय में पाबंधिया लगाई जोएगी शादियों में लिमिट फिक्स करेंगे बड़े आयोजनों और रेलियों पर रोग लगाई जोएगी तीसरी लहर की दस्तक के साथ एक हफ़ते में ही इंदूर की तस्वीर बदल गई है नए संक्रमितों के संख्या साथ दिन में बढ़कर दोगुने से जादा हो गई है रिकवर होने वालों के संख्या आधी रह गई है 24 गंटे में 110 संक्रमित मिले हैं 206 दिन बाद पॉजिटिव मरीजों का आकड़ा तीन अंकों में आया है इससे पहले 10 जून 2021 को 117 मरीज मिले थे शहर में 5 दिन में एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर 5 गुना हो गई है रविवार तक इस संख्या 438 तक पोच गई है सं से हाकार मचा था और इलाज में फजियत हुई थी इस बार प्रशासन ने कमर कसली है रविवार को ठीक होने पर 21 मरीजों को डिस्चार्ज भी किया गया यह बाद जरूरे के अधिकांश मरीज जिन में संक्रमित के घर अलग ऐसे रूम में और ट्वालर्ट हैं और हालत भी नहीं है उन्हें होम आईसोलेट किया जा रहा है शहर में लगातार बढ़ते कोरोना संक्रमित संक्या को देखते हुए प्रशासन ने सक्ति का नने लिया है मास्क नहीं लगाने वाले लोगों को जुर्माना देना होगा पब्लिक प्लेसस में सोशल डिस्टेंस रखनी ह लोगों से कोरोना गाइडलाइन का पालंग करने की बिया पील कीजारी है तो देखें कोवीड केसे बढ़ना शुरू हो गया है हम सभी तीसरी वेव के और बढ़ रहे हैं और कोई ऐसे इंडिकेशन नहीं है कि हम तीसरी ये तीसरी वेव नहीं है तीसरी वेव ही है प्रते बहुत हल्का वायरस इससे कुछ नहीं होता है यह कुछ तक बात सही होगी पर जिस स्पीड से बढ़ रहा है यह स्पीड खतरनाक है ऐसी स्पीड से बढ़ते हैं तो हॉस्पिटल का इड्मिशन इट बढ़ जाता है और बेट्स की उक्पेंसी पढ़ने लग आती है तो कहीं नहीं कहीं लोगों को बहुत सतरक रहने की ज़रूरत है बड़े कारिक्त्रम कोई भी ना करा है बीड़बार इलाकों में ना जाएं अगर जा रहें तो मास्क पहने वहां पर यह प्रिकॉशन लोगों को रखने जलूरी ह सब्सक्राइब को सतरकता नहीं नहीं रखी जा सकती है या सकती नहीं कि जा सकती हर वेक्ति की उपर तो लोगों खुद भी सब्सक्राइब निवारता पहने यह स्पीट से केसे बढ़ रहे हैं प्रति दिन अगर कल 180 आये थे आज परसों 80 आये थे कल 110 आये तो इसकी हैं इसमें और ऐसी परसितियों में डेफिनिटी प्रतिमत लगाए जाएंगे क्राइस समीति के सदस्यों का अभिमत लेकर करके और राज शासर निर्देश पर ही यह आउडर जारी होंगे पर हां आने वाले समय में जिस परकार से केसे बढ़ रहे हैं इसकी पूरी सम्माव अब दो तीन अस्पतालों में एक लाइफ केर हो गया एक ग्रेटर कलाश हो गया और एक एपल हो गया इनमें एडमिशन की संख्या को 75 प्रतिशत हम लोगोंने कम कर दिया है और एक को बोला है कि लगा लेंगे क्योंकि कोवीट की पेशिंट्स यहां भी एडमिट होंगे औ अक्सिजन की पूर्ति करें वो लोग अगर ऐसी की प्रसिती आएगी तो निकला दिद्दात्म करवाई भी की जाएगी बागी सभी जगह प्लांट लग गए हैं ऑप्रेशनल है होकुम जंग में बिजली का इशू था उसका रेक्टिफिकेशन चल रहा था लाइन डल रही थी एक दो दिनें वो ही पूर्ति हो जाएगी होकुम जंगा प्लांट भी चलू हो जाएगा प्यरोटी सभी जगह 98 परसेंट 96 परसेंट से उपर है जो समची थे वह इतनी प्यरोटी ही रेक्वाइड है